नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में एक बार फिर से। तो आज अपन बात करेंगे, जैसा कि आप सब जानते हैं मध्य प्रदेश में एक बार फिर से कोरोना आ चुका है और जिस तरीके से कल मध्य प्रदेश पुलिस की परीक्षा स्थगित हुई है, उससे सभी बच्चे ये अनुमान लगा सकते हैं और ये लगा भी रहे होंगे कि अब आने वाली आगामी जितनी भी परीक्षाएं वो सब लेट होगी। तो आज इस वीडियो में अपन सारी परीक्षाओं के बारे में बात करने वाले हैं, स्पेशली CPCT के बारे में बात करने वाले हैं कि वो अब होगी अगले महीने या नहीं। तो बनिए रहिए वीडियो पे, और जो लोग चैनल पे नहीं आए हुए चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। तो चलिए इस वीडियो को यहीं शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि मध्य प्रदेश में एक बार कोरोना ने फिर से पैर अपना पसार लिया है। अब वो आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि वो क्या राजनीति है या रणनीति है, ठीक है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, एक तरफ कल मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक भर्ती का स्थगित हो जाना, पहले 6 मार्च उसकी डेट थी, फिर 6 अप्रैल हुई, अब वो 6 अप्रैल से अभी कोई नई तारीख उसकी डिसाइड नहीं हुई है, ठीक है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मध्य प्रदेश में नाइट कर्फ्यू भी लगा दिया गया है कुछ कुछ जिलों में, ठीक है, बड़े बड़े जिलों में, तो वहां पे नाइट कर्फ्यू लगा दिया है जहाँ पे केस की अधिकतम मात्रा है, ठीक है। तो आप इस हिसाब से समझ सकते हैं कि परीक्षाएं भी स्थगित होनी तय है। जिस प्रकार से आपको पता था कि आने वाले आगामी महीने में CPCT के एग्जाम होना फिक्स हो गया था और होने भी वाली थी। अब जैसा कि आपको पता है कि कोरोना का काल आ चुका है वापस, तो आप ये मान के चलो कि अब कोई सी भी एग्जाम 2 महीने, लगभग 2 महीने के बाद ही अब कोई भी एग्जाम होना है। 2 महीने से पहले आपकी कोई सी भी एग्जाम नहीं हो रही है, क्योंकि मध्य प्रदेश सरकार ने एक बार कोरोना की गाइडलाइन फिर जारी कर दी है और कोरोना काल आ चुका है वापस से। वो आप सब भी जानते हो और हम भी जानते हैं कि अपने मध्य प्रदेश में क्या चल रहा है, ठीक है। और एक और बात बता दूं, अभी दमोह में उपचुनाव होने वाले हैं, तो उपचुनाव की निर्वाचन आयोग, चुनाव आयुक्त द्वारा डेट भी आ गई है और कब रिजल्ट आएगा वो डेट भी आ चुकी है। 17 अप्रैल को आपका दमोह में उपचुनाव है और 2 मई को आपका उसका रिजल्ट आ जाएगा। सोचिए इस प्रकार अपनी मध्य प्रदेश की शिक्षा प्रणाली होती तो कितना अच्छा होता कि डेट फिक्स होती एग्जाम की, आपका रिजल्ट की डेट फिक्स होती और सब कुछ समय पे होता, तो आज इस तरह बेरोजगारी का स्तर इतना नहीं गिरता। आप सब चीज देख सकते हैं कि सब चीज आपकी समय पे होती है।
चुनाव समय पे हो रहे हैं, रिजल्ट समय पे आ रहा है, बस रह जाती है तो बस मध्य प्रदेश की भर्तियां। जैसा आप समझ सकते हैं MPEB और MPPSC का देख सकते हैं। MPPSC का जो देख रहे हैं आप, इतने दिन से आपका जो चल रहा है 2019 की भर्ती और अभी चल रहा है 2021, अभी तक वो भर्ती का मेंस नहीं हो पा रहा है और कोर्ट में चल रहे हैं केस, बस तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, और कुछ नहीं हो रहा है। और एक तरफ है अपना MPEB, तो वो व्यापम है जो घोटाले पे घोटाले होते जा रहे हैं। तो अभी कुछ एग्जाम्स के रिजल्ट हैं वो भी आना बाकी है, वो अभी तक आए नहीं। एग्जाम्स हो गई जैसे ग्रुप 2 सब ग्रुप 4, जेल प्रहरी जैसी एग्जाम्स हो गई है जिनके रिजल्ट अभी तक आने का नाम नहीं है। तो आप इस तरीके से देख के अनुमान लगा सकते हैं कि अपने मध्य प्रदेश की हालत कितनी गिरी हुई है। ना कोई परीक्षा हो रही है, ना कोई रिजल्ट आ रहा है और ना किसी को नौकरी मिल रही है 2-2.5 साल से, ठीक है। और एक तरफ दूसरे उधर देखें तो आपके चुनाव टाइम पे हो रहे हैं, रिजल्ट टाइम पे आ रहा है। 17 अप्रैल को आपका उपचुनाव होगा, 2 मई को उसका रिजल्ट बेकायदा टाइम पे आएगा। ये सब सारी चीजें टाइम पे हो रही है, ठीक है। कोरोना भी टाइम पे आ रहा है, पता है आपको, कोरोना भी टाइम पे आ रहा है। जब एग्जाम्स हो रही है, जब भी कुछ घोटाला हो रहा है तो आपका कोरोना आ जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप सब समझ सकते हैं कि अपने मध्य प्रदेश की अभी के की हालत है। और जो भी एग्जाम है वो तो आप भूल ही जाओ 2-2.5 महीने के लिए कि आपकी 2-2.5 महीने के बीच में कोई एग्जाम्स होगी, ठीक है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।